हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल में जिसका नाम है all hit exam. और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे CTET दिसंबर 2024 की तैयारी के लिए CDP child development pedagogy बाल विकास शिक्षा शास्त्र के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके पेपर में आने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। पहला प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर ये रहा, CDP बाल विकास शिक्षा शास्त्र में निम्न में से कौन सा नियम यह सुझाव देता है कि शरीर के विभिन्न अंग विकास के विभिन्न चरणों में भिन्न भिन्न दरों से विकसित होते हैं? ऑप्शन ए है विकास एक आयामी होता है, ऑप्शन बी विकास एक दिशाई होता है, सी विकास एक असतत प्रक्रिया है और डी विकास की दिशा अधोगामी एवं शीर्षगामी है। दोस्तों इस पहले नंबर के प्रश्न में राइट आंसर क्या हुआ, कमेंट बॉक्स में आप लोग जवाब जरूर देंगे। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, विकास की दिशा अधोगामी एवं शीर्षगामी होती है। क्यों होती है दोस्तों? विकास की दिशा अधोगामी एवं शीर्षगामी क्यों होती है? आप सभी भली भांति पढ़े होंगे, क्योंकि विकास की जो दिशा है, विकास जो होता है वो एक अर्धगामी प्रक्रिया है और शीर्षगामी, इसलिए इसका जो दिशा होता है वो अधोगामी और शीर्षगामी होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे आपका सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कथन सही है। पहला ऑप्शन है आपका बच्चों का विकास एक सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है। सेकंड, बचपन वह अवधि है जिसे 10 भिन्न अवस्थाओं में बांटा जा सकता है। तीसरा है बच्चों की सोच सामाजिक अंतःक्रिया से प्रभावित नहीं होती है। और चौथा है बच्चों का विकास केवल आनुवंशिकता पर आधारित होता है। तो इसमें आपका जो कथन सही होगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बच्चों का विकास एक सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है। ऑप्शन नंबर पहला आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि आनुवंशिक विन्यास के पूर्व निर्धारित रूप से प्रकट होने की प्रक्रिया डैश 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 क्या कहलाती है। आनुवंशिक रूप, आनुवंशिक विन्यास के पूर्व निर्धारित रूप से प्रकट होने की जो प्रक्रिया है इसको कहा जाता है परिपक्वता यानी कि मैच्योरिटी। ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट आगे चौथा प्रश्न है डैश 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 समाजीकरण का प्राथमिक और डैश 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 समाजीकरण का द्वितीयक कारक क्या है। समाजीकरण का प्राथमिक और समाजीकरण का द्वितीयक जो कारक है वह होता है आपका, पहला होता है समाजीकरण का प्राथमिक परिवार और द्वितीयक होता है आपका विद्यालय। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नंबर पांचवा कह रहा है कि लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार सात आठ वर्षीय बच्चों में नैतिक निर्णय लेने का आधार क्या होता है। तो लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार सात से आठ साल के बच्चे में नैतिक निर्णय लेने का जो आधार होता है वह उसका दंड और आज्ञा पालन की विधि होती है। ऑप्शन नंबर आपका थर्ड यहाँ पे सही हो जाएगा।
नेक्स्ट छठवां क्वेश्चन कह रहा है कि अपनी कक्षा के लिए मूल्यांकन पद्धति तय करने से पहले एक शिक्षक को किन बातों पर विचार करना चाहिए। पहला है, मेरे अलावा इन परिणामों का उपयोग कौन करेगा। दूसरा, विशिष्ट छात्रों के अधिगम वक्र का पता लगाने का सर्वोत्तम तरीका क्या है। तीसरा, कौन सा तरीका अध्यापक को स्वयं के शिक्षा शास्त्र पर चिंतन करने में मदद करेगा। और चौथा है, कौन सी विधि छात्रों को उच्चतम अंक पाने में मदद करेगी। तो दोस्तों यहाँ पे अपनी कक्षा के लिए मूल्यांकन पद्धति तय करने से पहले एक शिक्षक को जो जरूरी बातों का ध्यान रखना होता है वह आपका हो जाएगा, पहला कि मेरे अलावा इन परिणामों का उपयोग कौन करेगा, दूसरा विशिष्ट छात्रों के अधिगम वक्र का पता लगाने का सर्वोत्तम तरीका क्या है, और तीसरा कौन सा तरीका अध्यापक को स्वयं के शिक्षा शास्त्र पर चिंतन करने में मदद करेगा। इसलिए आपका पहला विकल्प सही हो जाएगा, एक दो तीन, तीनों विकल्प आपके यहाँ पे सही हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका सातवां प्रश्न पूछ रहा है। सातवां प्रश्न कह रहा है कि समावेशी शिक्षा से क्या अभिप्राय है। समावेशी शिक्षा का मतलब होता है, आप सभी पढ़े होंगे इंक्लूसिव एजुकेशन। समावेशी शिक्षा से क्या अभिप्राय है? पहला है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस का आरक्षण केवल सरकारी विद्यालयों में ही उपलब्ध करवाया जाए। दूसरा, दिव्यांग छात्रों को सिर्फ विशेष विद्यालयों में ही शिक्षा दी जाए। तीसरा, सरकारी विद्यालयों में केवल अंग्रेजी भाषा पढ़ाई जाए। चौथा, योग्यताओं से परे होकर सभी छात्रों को गुणवत्ती शिक्षा उपलब्ध करवाई जाए। तो दोस्तों यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, योग्यताओं से परे होकर के सभी बच्चों को गुणवत्ती शिक्षा उपलब्ध कराई जाए, यही होता है आपका समावेशी शिक्षा का मतलब। ऑप्शन नंबर फोर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका अगला आठवां प्रश्न करा कि कथन ए, पढ़ाते समय एक शिक्षक को पाठ्य सामग्री को दर्शाने के विभिन्न तरीके अपनाने चाहिए। कारण आर, शिक्षक को अधिगमकर्ताओं की विविध आवश्यकताओं हेतु अपने शिक्षा शास्त्र को उनके अनुकूल बनाना चाहिए। सही विकल्प का चुनाव करिए। पहला कह रहा है कि ए और आर दोनों सही है और आर सही व्याख्या करता है ए की। दूसरा, ए और आर दोनों सही है लेकिन आर सही व्याख्या नहीं है ए की। तीसरा, ए सही है लेकिन आर गलत है। और चौथा, ए और आर दोनों गलत है। तो दोस्तों यहाँ आठ नंबर के प्रश्न में आपका ए और आर दोनों सही है और आर बिल्कुल सही व्याख्या कर रहा है ए की, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर पहला यहाँ पे करेक्ट और राइट आंसर हो जाएगा। अर्थात पढ़ाते समय एक शिक्षक को पाठ्य सामग्री को दर्शाने के विभिन्न तरीके अपनाने चाहिए, बिल्कुल अपनाने चाहिए। साथ ही साथ शिक्षक को अधिगमकर्ताओं की विविध आवश्यकताओं हेतु अपने शिक्षा शास्त्र को उनके अनुकूल बनाना चाहिए। तो कथन और कारण दोनों सही होंगे और कारण जो है वो कथन का बिल्कुल सही व्याख्या कर रहा है। अगला आपका नौवां प्रश्न है कि एक बच्ची लिखाई में निरंतर कठिनाई का सामना करती है, उसे अक्षर बनाने और शब्दों के बीच अंतराल करने में चुनौती महसूस होती है, यह लक्षण किस अधिगम विकार की ओर इशारा करते हैं? पहला है पठन वैकल्य, दूसरा आलेख वैकल्य, तीसरा गणन वैकल्य और चौथा ध्यान एवं अतिसक्रियता विकार। तो यहाँ दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा आलेख वैकल्य, यानी कि आलेख वैकल्य का मतलब होता है लिखने में जो दिक्कत होती है उसको हम बोलते हैं आलेख वैकल्य।
तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे दसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है दोस्तों? दसवां प्रश्न कह रहा है कि विद्यार्थियों में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पूरा करने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? पहला, मानकीकृत पद्धतियों और आकलन के तरीकों का उपयोग करना चाहिए। दूसरा, शिक्षा शास्त्रीय उपागमों और मूल्यांकन के विविध साधनों का उपयोग करना चाहिए। तीसरा, रटन आधारित अधिगम को निर्धारित करने के लिए एक रूप शिक्षा शास्त्र का इस्तेमाल करना और योगात्मक आकलन पर बल देना चाहिए। चौथा, पेपर पेंसिल आधारित परीक्षणों की भी की संख्या में वृद्धि करना, पुनः स्मरण पर बल देना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ 10 नंबर के इस प्रश्न में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। शिक्षा शास्त्रीय उपागमों और मूल्यांकन के विविध साधनों का उपयोग करना चाहिए। ऑप्शन नंबर आपका सेकंड यहाँ पे सही हो जाएगा। <clears throat> Next अगला ग्यारहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सृजनात्मकता का अनिवार्य लक्षण है? सृजनात्मकता का अनिवार्य लक्षण क्या होगा? पहला है अपसारी चिंतन, दूसरा आवेगशीलता, तीसरा सोच में केंद्रीकरण और चौथा अभिसारी चिंतन। दोस्तों क्रिएटिव जो बच्चे होते हैं उनकी सोच जो है वो आपका अपसारी होती है, अपसारी चिंतन वाले बच्चे होते हैं। ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे अगला बारहवां प्रश्न है, समकालीन विचारधाराओं के अनुसार बाल विकास की प्रक्रिया। पहला है सभी बच्चों के लिए एक समान है और सभी बच्चे एक निश्चित आयु तक आते आते विशिष्ट निर्धारित लक्ष्य अवश्य प्राप्त कर लेते हैं। दूसरा, बहुआयामी है क्योंकि बच्चे विभिन्न प्रकार के संदर्भों में पलते बढ़ते हैं। तीसरा, का पूर्वानुमान बिल्कुल नहीं लगाया सकता यद्यपि विकास सभी के लिए एक दिशात्मक होता है। और चौथा, सिर्फ माता पिता से प्राप्त अनुवांशिक गुणों द्वारा ही निर्धारित होती है। तो यहाँ समकालीन विचारधाराओं के अनुसार बाल विकास की जो प्रक्रिया होती है वह बहुआयामी है क्योंकि बच्चे विभिन्न प्रकार के संदर्भों में पलते और बढ़ते हैं, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे अगला तेरहवां प्रश्न है, रुचि को तीन पेंसिलें दिखाई जाती हैं। वह देखती है कि पेंसिल क पेंसिल ख से बड़ी है और पेंसिल ख पेंसिल ग से बड़ी है। जब रुचि यह निष्कर्ष निकालती है कि ग से बड़ी है तो वह जीन पियाजे के किस संज्ञानात्मक विकास की विशेषता को दर्शाती है। तो यहाँ दोस्तों पहला है आपका क्रमबद्धता, दूसरा संरक्षण, तीसरा सकर्मक अनुमान और चौथा परिकल्पना आधारित निगमनात्मक तर्क। तो यहाँ जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की जो अवस्था है, विशेषता है, वह हो जाएगा आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड सकर्मक अनुमान, यानी कि वो बच्ची जो है अनुमान लगा लेती है कि जो पेंसिल है वो किस तरीके से क से मतलब ग से बड़ी है। तो ऑप्शन नंबर आपका थर्ड यहाँ पे सकर्मक अनुमान करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका अगला प्रश्न है चौदह नंबर पर, किसी प्रगतिवादी कक्षा के बारे में एक अध्यापिका का क्या विश्वास होना चाहिए? पहला है कक्षा हमेशा कठोर नियंत्रण में रहे और सिर्फ अध्यापक को निर्देश देने चाहिए। दूसरा, अधिगम केवल कक्षा में ही होता है। तीसरा, कक्षा में विद्यार्थी अपने साथ विविध प्रकार के समृद्ध अनुभव लाते हैं। चौथा, विद्यार्थी केवल ड्रिल और अभ्यास के माध्यम से ही सबसे अधिक सार्थकता से सीखते हैं। तो यहाँ प्रगतिवादी कक्षा के बारे में बात की जा रही है, तो यहाँ आप प्रगतिवादी में आपका हो जाएगा कक्षा में विद्यार्थी अपने साथ विविध प्रकार के समृद्ध अनुभव लेकर आते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड आपका यहाँ पे करेक्ट और राइट आंसर हो जा रहा हो जाएगा। नेक्स्ट अगला पंद्रहवां प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा को पहला केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए, दूसरा समस्या समाधान पर केंद्रित होना चाहिए, तीसरा अधिगमकर्ता में समालोचनात्मक चिंतन का विकास करना चाहिए, चौथा अन्वेषण आधारित और खोज आधारित होना चाहिए। तो यहाँ दोस्तों पंद्रह नंबर के इस प्रश्न में आपका पहला विकल्प करेक्ट हो जाएगा, एक दो और चार, एक दो और चार। अर्थात राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा को केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए, समस्या समाधान पर केंद्रित होना चाहिए और अन्वेषण आधारित खोज आधारित होना चाहिए। ऑप्शन नंबर आपका पहला करेक्ट हो जाएगा, एक तीन और चार विकल्प आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट आगे अगला सोलहवां प्रश्न है, एक सृजनात्मक बालक में निम्न में से कौन से गुण मौजूद होंगे? पहला अपसारी चिंतन, दूसरा अभिसारी चिंतन, तीसरा अमूर्त चिंतन की योग्यता और चौथा नवीन आमुख उत्पादन की योग्यता। तो दोस्तों यहाँ सृजनात्मक बालक के बारे में अगर बात की जा रही है उसके गुण की, तो यहाँ हो जाएगा आपका एक तीन और चार अपसारी चिंतन होगा, अमूर्त चिंतन की योग्यता होगी और नवीन आमुख उत्पादन की योग्यता होगी। तो आपका थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका एक तीन और चार विकल्प आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे अगला आपका जो प्रश्न है सत्रह नंबर पर, निम्न में से कौन सी तकनीक छात्रों में समस्या समाधान कौशलों के विकास हेतु प्रभावशाली नहीं है? पहला है मुद्दों पर चर्चा को सुसाध्य करना और छात्रों को चर्चा में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करना। दूसरा, समस्या को हल करने के लिए छात्रों को विचार मंथन एवं विचार, विचार उत्पन्न करने के लिए प्रोत्साहित करना। तीसरा, समस्या का समाधान खोजने के लिए छात्रों को विविध प्रकार की शिक्षण सामग्री प्रदान करना। चौथा, हर समस्या के लिए एक ही जैसी पूर्व निर्धारित चरण दर चरण चरण प्रक्रिया के इस्तेमाल पर बल देना। तो यहाँ नहीं पूछा जा रहा है प्रश्न में, निगेटिव प्रश्न है, तो यहाँ पे आपका चौथा विकल्प सही हो जाएगा। हर समस्या के लिए एक ही जैसी पूर्व निर्धारित चरण बाई चरण दर चरण प्रक्रिया के इस्तेमाल पर बल देना, ये बिल्कुल आपका आंसर आ, सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें नहीं पूछा गया, तो यही जो विकल्प है आपका ये नहीं में आएगा, निगेटिव में आएगा। अगला आपका अट्ठारहवां प्रश्न है कि अधिगम आधारित अधिगम अधिक सार्थक और प्रभावशाली तब होता है अगर वह मुख्यतः डैश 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 हो। पहला, शिक्षक निर्देशित शिक्षक निर्देशित, दूसरा सहपाठियों द्वारा निर्देशित, तीसरा पाठ्य पुस्तक केंद्रित और चौथा स्वनिर्देशित। तो यहाँ दोस्तों आपका अठारह नंबर के इस प्रश्न में आपका स्वनिर्देशित सेल्फ असेसमेंट जो है आपका सेल्फ डायरेक्टेड यानी कि स्वनिर्देशित जो है अधिगम अधिक सार्थक और प्रभावशाली तब होता है जब आप खुद अपने आप को उस उसके मुख्य बिंदु में रखते हैं, केंद्र बिंदु में रखते हैं। स्वनिर्देश निर्देशित होना चाहिए आपका ऑप्शन नंबर आपका फोर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला आपका उन्नीसवां प्रश्न है कि पियाजे द्वारा अधिगम को सुगम बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारक महत्वपूर्ण माने जाते हैं? पहला, शिक्षक की गतिशीलता, दूसरा विविध सामग्रियों का प्रावधान, तीसरा मध्य स्तरीय नवीन अनुभव प्रदान करना, चौथा सकारात्मक और नकारात्मक पुनर्बलन सुनिश्चित करना। तो यहाँ दोस्तों जीन पियाजे के अधिगम को सुगम बनाने की बात की जा रही है, तो यहाँ हो जाएगा आपका पहला, शिक्षक की गतिशीलता होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। विविध सामग्रियों का प्रावधान होना चाहिए और उसके बाद मध्य स्तरीय नवीन अनुभव प्रदान करना। तो ये जो आपका विकल्प है ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा, एक, दो और तीन, ऑप्शन नंबर आपका सेकंड सही हो जाएगा। नेक्स्ट अगला बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित युग्म है? पहला, सजा और आज्ञाकारिता अभिविन्यास, कानून तय नहीं है अपितु समाज की भलाई के लिए बदला जा सकता है। दूसरा, अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास, दूसरों के साथ भला बनकर अनुमोदन अर्जित करता है। तीसरा, कानून और व्यवस्था अभिविन्यास, मानव अधिकारों के मूल्य के आधार पर नैतिक सिद्धांतों को स्वयं चुना जाता है। चौथा, सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास, किसी क्रिया के भौतिक परिणाम यह निर्धारित करते हैं कि यह अच्छा है या बुरा। तो यहाँ सही सुमेलन की अगर बात करेंगे तो सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास दूसरों के साथ भला, दूसरों के साथ भला बनकर अनुमोदन अर्जित करता है, ये आपका जो विकल्प है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सेकंड। अगला आपका इक्कीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति सीखने के लिए आकलन को नहीं दर्शाती है? पहला, वह, पहला छात्र सक्रिय रूप से सोचते हैं कि वे कहाँ हैं, वे कहाँ जा रहे हैं और वहाँ कैसे पहुँचे। दूसरा, शिक्षक सीखने को सुसाधित करने के लिए रचनात्मक गुणात्मक प्रतिक्रिया देते हैं। तीसरा, प्रदर्शन बढ़ाने के लिए छात्रों के बीच लगातार तुलना की जाती है। चौथा, रचनात्मक मूल्यांकन के कई तरीके जैसे कि सहकर्मी और स्व मूल्यांकन का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ बात हो रही है कि कौन सी स्थिति सीखने के लिए आकलन को नहीं दर्शाती है, तो निगेटिव प्रश्न में आपका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। प्रदर्शन बढ़ाने के लिए छात्रों के बीच लगातार तुलना की जाती है, यह जो विकल्प है यह आपका आकलन को नहीं दर्शाएगा, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट अगला आपका बाईसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दी गई दी, दी गई दिव्यांगता और संबंधित छात्रों के समावेशन हेतु यथोचित संयोजन रणनीति का सही युग्म है। पहला, गुण, गुणज वैकल्य, कैलकुलेटर का प्रावधान। दूसरा, पठन वैकल्य, लंबे लंबे लिखित कार्य सौंपना। तीसरा, श्रवण दोष, ऑडियो टेप देना। चौथा, दृश्य हानि, चित्रों वाली पुस्तकें उपलब्ध कराना। तो यहाँ जो है सबसे सही युग्म की अगर बात करेंगे तो गुणज वैकल्य कैलकुलेटर का प्रावधान करना, ये जो है आपका यथोचित संयोजन के साथ उसको दिव्यांग बच्चे को उसको मदद करेगा। गुणज वैकल्प का मतलब क्या होता है, एक गणितीय काम करना, मैथमेटिकल, अगर आपको मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व करनी है तो कैलकुलेटर का प्रावधान उसमें जो है बच्चे को हेल्प करेगा, खास करके अगर बच्चा जो है वो दिव्यांग है तो। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला तेईसवां प्रश्न है कि अभिकथन ए कह रहा है कि एक शिक्षक द्वारा पढ़ाए जाने वाले विषय वस्तु को छात्रों के दैनिक जीवन के अनुभवों से जोड़ना चाहिए। तर्क दिया जा रहा है कि बच्चे स्कूल में जीवन के बहुत से महत्वपूर्ण अनुभव लेकर आते हैं जिस पर शिक्षिका को ध्यान देना चाहिए। सही विकल्प का चुनाव करिए। तो यहाँ दोस्तों इस तेईस नंबर के प्रश्न में आपका सही विकल्प हो जाएगा ए और आर दोनों बिल्कुल सही कथन है और आर बिल्कुल सही व्याख्या कर रहा है कथन ए की, क्योंकि सही बात है एक शिक्षक के द्वारा पढ़ाए जाने वाले विषय वस्तु को छात्रों के दैनिक जीवन के अनुभवों से जोड़ना चाहिए, बिल्कुल जोड़ना चाहिए।
और तर्क जो दिया जा रहा है कि बच्चे स्कूल में जीवन के बहुत से महत्वपूर्ण अनुभव लेकर आते हैं जिस पर शिक्षिका को ध्यान देना चाहिए, तो बिल्कुल ध्यान देना चाहिए। तो ये दोनों कथन और कारण दोनों सही है और कारण जो है वो तर्क जो है वो कथन को बिल्कुल सही साबित कर रहा है। अगला चौबीसवां प्रश्न है कि अधिगम को प्रभावित करने वाला निम्नलिखित में से कौन सा कारक पर्यावरणीय कारक है। तो यहाँ जो दोस्तों आपका पहला है रवैया, दूसरा प्रेरणा, तीसरा व्यक्ति व्यक्तित्व लक्षण, चौथा विद्यालय। तो ये हो जाएगा आपका विद्यालय, क्योंकि अधिगम को प्रभावित करने वाला जो है सबसे पर्यावरणीय कारक है वो विद्यालय में ही बच्चे सीखते हैं। ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला पच्चीसवां प्रश्न है कि अभिकथन ए कह रहा है कि बच्चों के शारीरिक विकास में देरी के लिए पूरी तरह से अनुवांशिक बनावट को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। कारण are they रहा है कि बच्चों के शारीरिक विकास के लिए वंशानुगत कारक ही उत्तरदायी होते हैं। सही विकल्प को सही विकल्प को चुन करके बताइए। तो यहाँ दोस्तों बच्चों के शारीरिक विकास में अगर देरी हो रही है तो कहा जा रहा है कि उसके अनुवांशिक बनावट ही जिम्मेदार है, लेकिन त-, उसका तर्क दिया जा रहा है, कारण दिया जा रहा है कि बच्चों के शारीरिक विकास के लिए वंशानुगत कारक ही उत्तरदायी होते हैं। तो इसमें आपका ए और आर दोनों कथन जो है वो आपका गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए बच्चों के शारीरिक विकास में देरी के लिए पूरी तरीके से अनुवांशिक बनावट जिम्मेदार नहीं होता है, उसमें पर्यावरण की भी भूमिका होती है। और बच्चों के शारीरिक विकास के लिए वंशानुगत कारक ही उत्तरदायी होते हैं, ये भी नहीं है क्योंकि इसमें भी जो है पर्यावरण का प्रभाव पड़ता है। तो इसलिए आपका यहाँ पे ए और आर दोनों कथन गलत हो जाएंगे और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे यही विकल्प सही हो जाएगा। अगला है आपका छब्बीसवां कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में कौन सी संज्ञानात्मक क्षमता आती है। पहला अमूर्त सोच की क्षमता, दूसरा लक्ष्य निर्देशित व्यवहार की क्षमता, तीसरा दूसरे का नजरिया लेने की क्षमता और चौथा परिकल्पनात्मक निगम, निगमनात्मक सोच की क्षमता। तो यहाँ दोस्तों आपका लक्ष्य निर्धारित लक्ष्य निर्देशित व्यवहार की क्षमता जो है यह आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में संज्ञानात्मक क्षमता में आती है। लक्ष्य निर्देशित व्यवहार की क्षमता ऑप्शन नंबर सेकंड आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अगला सत्ताईसवां प्रश्न है, लॉरेंस कोहलबर्ग के अनु लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के किस चरण में बच्चे दूसरों के इरादों की अपेक्षा करता है और इसके बजाय अधिकार और नकारात्मक परिणामों के डर पर ध्यान केंद्रित करते हैं। पहला सजा और आज्ञाकारिता अभिविन्यास, दूसरा अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिविन्यास, तीसरा कानून और व्यवस्था अभिविन्यास और चौथा सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास। तो दोस्तों लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के नैतिक विकास के सिद्धांत के किस चरण की बात की जा रही है, तो ये हो जाएगा आपका सजा और आज्ञाकारिता अभिविन्यास। लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सजा और आज्ञाकारिता अभिविन्यास के अनुसार बच्चे दूसरों के इरादों की उपेक्षा करता है, यानी कि अवहेलना करता है और इसके बजाय अधिकार और नकारात्मक परिणामों के डर पर ध्यान केंद्रित करता है। इसलिए आपका सजा और आज्ञाकारिता विन्यास करेक्ट हो जाएगा, पहला विकल्प आपका। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है आपका अट्ठाईसवां, किस तरह के प्रश्न पूछकर बच्चों में अट्ठाईसवां प्रश्न है, किस तरह के प्रश्न पूछकर बच्चों में समालोचनात्मक सोच को बढ़ावा दिया जा सकता है? पहला, वन अधिकार अधिनियम किस प्रकार होता है? दूसरा, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग क्या होता है? तीसरा, पृथ्वी के वायुमंडल की विभिन्न परतों के नाम लिखिए। और चौथा, बीजों को अंकुरण के लिए हवा की आवश्यकता होती है, सिद्ध करने के लिए प्रयोग की रूपरेखा तैयार कीजिए। तो यहाँ दोस्तों अट्ठाईस नंबर के प्रश्न में आपका ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, बीजों को अंकुरण के लिए हवा की आवश्यकता होती है, सिद्ध करने के लिए एक प्रयोग की रूपरेखा तैयार करिए। यह जो चौथा विकल्प है, जो चौथा प्रश्न है, ये आपके बच्चों में समालोचनात्मक सोच को बढ़ावा देने के लिए सबसे सटीक आंसर होगा। ऑप्शन नंबर चौथा आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला उनतीसवां प्रश्न है, दिव्यांग छात्रों की शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस प्रावधान को राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 द्वारा बढ़ाया नहीं दिया गया है, बढ़ावा नहीं दिया गया है? पहला है उपयुक्त इमारती ढांचा, दूसरा प्रत्येक विद्यार्थी के लिए एक शिक्षा और निजी शिक्षक, तीसरा अनिवार्य विशेष शिक्षा और चौथा है उपयुक्त तकनीकी सुविधाएं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर थर्ड अनिवार्य विशेष शिक्षा, दिव्यांग छात्रों की शिक्षा के संदर्भ में अनिवार्य विशेष शिक्षा का प्रावधान जो है वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के द्वारा बढ़ावा नहीं दिया गया है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट तीसवां और आखिरी प्रश्न होगा इस वीडियो में, समकालीन सिद्धांतकारों के अनुसार सीखना प्राथमिक रूप से एक डैश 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 गतिविधि है। पहला यांत्रिक, दूसरा व्यवहारवादी, तीसरा निष्क्रिय और चौथा सामाजिक। तो दोस्तों समकालीन सिद्धांतकारों के अनुसार सीखना जो है वो प्राथमिक रूप से क्या है, एक सामाजिक गतिविधि है। ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सामाजिक गतिविधि। तो दोस्तों इस प्रकार से इस वीडियो में हम लोगों ने CDP child development pedagogy बाल विकास शिक्षा शास्त्र के 30 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम लोगों ने देखा है जो कि आपके दिसंबर 2024 में जो आपका परीक्षा होने वाला है, सेम ऐसे ही प्रश्न आपके CTET में पूछे जा रहे हैं, खास करके साल दो साल के अंतराल पे जो लगातार प्रश्न आ रहे हैं उस हिसाब से। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा, ये प्रश्न कैसे लगे, आप एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर दोस्तों पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। बाकी कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का।